Hey guys, welcome back to my channel friends. Today I am gonna share with you Cetaphil moisturizing cream. मैं इससे पहले भी ये वीडियो बना चुकी हूँ, बट मैंने कोई कंपैरिजन वीडियो नहीं लाया था। तो आज मैं आपके साथ कंपैरिजन वीडियो करना चाह रही थी, because जो मेरा एक्सपीरियंस कहता है मेरे स्किन के हिसाब से मे भी आपको ये कंपैरिजन वीडियो इफ़ेक्टिव हो आपके लिए इसको परचेज़ करने से पहले। तो what I feel and what is my experience, मैं उसके बेसिस पे कह रही हूँ। सबकी स्किन टाइप अलग अलग होती है, सबकी स्किन पे ये अलग अलग रिएक्ट करता है। मेरी ये ड्राई एंड सेंसिटिव स्किन है, तो मैं आपको पहले ही बोल चुकी हूँ कि मैं सेटाफिल की moisturising Cream इसको यूज़ कर रही हूँ। मैं लगभग तीन से चार साल हो गया इसको यूज़ कर रही हूँ, बट तीन महीने से मैंने ये क्रीम लगाना शुरू किया है। और ये मैंने थर्टी ग्राम क्रीम मंगाई थी, जिसकी कॉस्ट आपको लगभग वन नाइन्टी फाइव की पड़ती है। और ये वाली क्रीम एट्टी ग्राम की आती है और आपको चार सौ पच्चीस की पड़ती है, आप देख सकते हैं। तो बेसिकली दोनों क्रीम में क्या डिफरेंस है, दोनों ही moisturising Cream है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस क्रीम को आप फेस एंड बॉडी पे यूज़ कर सकते हैं, इसको भी फेस एंड बॉडी पे यूज़ कर सकते हैं। इसका टेक्सचर थोड़ा थिक होता है, इसका टेक्सचर थोड़ा लाइट होता है। इसमें शिया बटर होता है, थोड़ा सा लाइट टेक्सचर बहुत ही लाइट होता है और बहुत ही सॉफ्ट होता है। बट मेरी स्किन पे ये क्रीम ही ज़्यादा बेटर वर्क करती है, because मेरी क्रीम मेरी स्किन पे कोई भी मॉइस्चराइज़र स्टिक नहीं होता है, कुछ टाइम बाद वो उड़ जाता है। तो मुझे बार बार मॉइस्चराइजिंग की रिक्वायरमेंट होती है, तो मैं इसको प्रेफर करती हूँ, क्योंकि मैं ऑफिस एक बार यूज़ करके जाती हूँ तो मुझे शाम तक इसको यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बट अगर इन that case अगर मैं इसका प्रयोग करती हूँ तो प्रॉब्लम ये है कि ये दो चार घंटे तो मेरे चेहरे पर आ, रहता है, उसके बाद ऐसा लगता है ना मॉइस्चराइजिंग मेरे चेहरे से उड़ गई है, मेरी स्किन को ड्राई कर देता है। मतलब मॉइस्ट मुझे बार बार इसको अप्लाई करना पड़ता है। बट दोनों क्रीम अच्छी हैं यार। एक्चुअली it's depend कि आपकी स्किन टाइप कैसी है, आपको कौन सा मॉइस्चराइज़र ज़्यादा सूट करता है। ये लाइट है टेक्सचर में, ये डार्क है। एक बार इसको यूज़ करेंगे तो ये परमानेंट आपके चेहरे पे four to five five to six hours proper रहता है, ठीक है। और इसको क्या है, इसको यूज़ करने के बाद आपको दोबारा दो तीन घंटे बाद मेरी स्किन के अकॉर्डिंग मुझे दोबारा से यूज़ करना होता है। यार ऑफिस में इतना टाइम नहीं होता कि आप बार बार यूज़ कर रहे हो, या कभी कभी आप ऐसी जगह पर पहुंच जाते हो तो जहाँ पर आप बार बार मॉइस्चराइजिंग का यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो विंटर के पर्पज़ से मेरे अकॉर्डिंग, मेरी स्किन के अकॉर्डिंग ये क्रीम बेटर है। आप अपने अकॉर्डिंग ट्राई कर सकते हैं, बट मैं तो हाईली रिकमेंडेशन सेटाफिल मॉइस्चराइजिंग इस क्रीम को करूँगी, जो कि ड्राई एंड सेंसिटिव स्किन के लिए। नॉर्मल स्किन वाले ये यूज़ कर सकते हैं एज़ पर माई सजेशन। बाकी अगर आपको ट्राई करना है तो आप ट्राई कर सकते हैं, that's not an issue. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो pls like कीजिएगा, मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you for watching.